Hello everyone, welcome back to the channel. कैसे हो आप सब? सो, यहाँ पे ये ना थर्सडे का व्लॉग है, थैंक्सगिविंग डे है हम लोगों का। यहाँ पे लॉन्ग वीकेंड है, ये Thursday, Friday, Saturday, Sunday off है सबका घर पे। सो मैं मीन्स मैं तो जॉब करती नहीं हूँ। सो और तुलसी विवाह था, तो तुलसी विवाह में मैं ऐसा कुछ तो ज़्यादा कुछ नहीं करती, बस सिंपल पूजा करती हूँ तुलसी जी की। आ, हम हमने पूजा कर ली, लक्ष्मी विष्णु की जी की कर ली मंदिर में। जो रूटीन की पूजा होती है बस उससे थोड़ा सा ज़्यादा मैं कर लेती हूँ। जैसे कि दिया बाती तो हम करते ही करते हैं, लेकिन ये फूल भी घर पे थे दिवाली के टाइम के, सो वो भी मैंने यहाँ पे चढ़ा दिए तोड़ के। उसको तोड़ना बहुत बुरा लगता है फूल को, लेकिन ना फिर भगवान को चढ़ाना भी बहुत अच्छा लगता है। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर मेरे यहाँ ना पहले वाला हाउस था ना, तब तो बहुत ज़्यादा फूल वहाँ खिलते थे। अभी इस हाउस में थोड़े कम हो रहे हैं, सो बाय करके लाई थी जो भी। चले यहाँ पे वैक्यूम हम लोग लेकर के आए थे, robot vacuum thanksgiving का सेल पे था। सेल में इतना ज़्यादा तो नहीं था, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत डील मिल गई। तो सोचा कितने टाइम से मैं तो मना कर रही थी मौसमी को कि जितनी टेक्नोलॉजी में जाते हैं ना उतना ही हम आलस हो बनते जाते हैं ना, आलसू होते जाते हैं। लेकिन फिर चलो नई जनरेशन की थिंकिंग कुछ अलग होती है, सो हमें उस हिसाब से भी चलना पड़ता है। सो हम लोग लेके आए थे और इतना थोड़ी थोड़ी देर के बाद कुछ नॉइज़ कर रहा था बहुत ही, सो बस वो यहाँ चेक कर रहे थे। और इसे ना अगले दिन ही हमने चार्ज करके रखा था। इसे at least I think six hour कुछ रखना होता है चार्जिंग में, तो बस यहाँ पे वो चार्ज कर लिया था। सो थोड़ी थोड़ी बार जैसे मैंने कहा थोड़ी थोड़ी देर में ना इसका नॉइज़ हो रहा था, लेकिन चले कोई इतनी प्रॉब्लम नहीं थी। फिर अब गए थे यहाँ हम नेक्स्ट डे, ये थर्सडे का दिन आ गया है, थैंक्सगिविंग डे, और आज बन रहा है डोसा घर पे। और पोमेग्रेनेट लेके आई थी अभी ग्रोसरी में निकले थे ना तो कॉस्को से लेके आए थे। कॉस्को के बहुत ही ज़्यादा अच्छे आते हैं, लेकिन I don't know क्यों आज खट्टे निकले, बहुत ही ज़्यादा खट्टा था। तो फिर मैंने इस तरह से कंटेनर में खोल के रख तो लिया था, सुबह से उठते ही पहले ये काम किया था, फ्रिज में रख लिया था। और अभी सबको खाना था घर में, क्योंकि ये दोनों ना थैंक्सगिविंग परेड वॉच कर रहे थे, सो वो देखते देखते उन लोगों को खाना था, लेकिन बहुत ही ज़्यादा खट्टे थे तो मैंने वापस रख दिया। सो, यहाँ पे मैं किचन में अपना काम बना कर रही हूँ, जैसे मैंने कहा कि डोसा बना रही हूँ। सो यहाँ पे मैंने राई डाल दिया है तेल में, और उड़द दाल डाल दी है और उसके बाद करी लीव्स डाल दिए हैं। दाल की तैयारी करूँगी मैं यहाँ पे। सिनेमन डाला है, बादिया डाला है, बहुत कुछ इसमें जाता है। सांभर जैसे बनाते हैं उसी तरह से। सिर्फ इसमें मैं आ, क्या बोलते हैं कि इमली नहीं डालूँगी, नींबू डाल दूँगी लास्ट में। सो अनियन डाल दिया है यहाँ पे, उससे अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो जाए तब तक इसे मैंने हिलाते रहा है रही हूँ। ओपन फ्लेम पे ही, आई मीन ओपन कढ़ाई पे ही, ढका नहीं था। उसके बाद यहाँ पे मैंने सांभर मसाला डाल दिया है, दाल का मसाला डाल दूँगी थोड़ा, और थोड़ा कलर के लिए आ, क्या बोलते हैं, भी भूल जाते हैं ना मसालों के, सो <laughs> कश्मीरी रेड चिली पाउडर डा, डाल दूँगी। जो रूटीन के मसाले होते हैं, बस रूटीन से थोड़ा सा सांभर मसाला इसमें ऐड हो गया है। और दाल साग का मसाला हाँ मैं लेके आई थी इंडिया से, अच्छा है, इतना बुरा भी नहीं है, वो डाल दिया इसके अंदर। दाल डाल दी है और बस उसको मैं उबालने के लिए रख दूँगी, जितनी मुझे पानी चाहिए उस हिसाब से। उसके बाद यहाँ पे सब्जी की तैयारी कर लूँगी। उसमें भी मैंने राई, जीरा, उड़द दाल डाल दी है, थोड़े से करी लीव्स डाल दूँगी और उसमें भी मैं अनियन डालूँगी। कई लोग ना डोसा में सिर्फ आलू डालते हैं, लेकिन हम लोग के यहाँ अनियन आलू का मिक्सर पसंद किया जाता है, अकेले आलू का नहीं पसंद किया जाता है। सो हर एक घर की अलग टेस्ट होता है, सो उस हिसाब से बनाई जाती है। तो यहाँ पे अनियन जैसे मैंने कहा बहुत सारी डाली है और आलू थोड़ा सा कम उससे लूँगी, अनियन की क्वांटिटी मेरे यहाँ ज़्यादा पसंद की जाती है। सांभर मसाला डाल दिया है, थोड़ा सा जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दूँगी, जिंजर गार्लिक भी मैं, मैं डालती हूँ इसके अंदर। और उसके बाद यहाँ पे आलू को मैंने बॉईल कर लिया था, माइक्रोवेव में ही कर लिया था, जल्दी से हो जाते हैं ये। सो वो ठंडे हो गए हैं, इसे भी मैं पील करके इसमें डाल दूँगी। जब थोड़ा सा अनियन सॉफ्ट हो जाएगा ना तब मैं उसमें डाल दूँगी आलू को। सो यहाँ साइड में मैं दाल भी हिलाते जा रही हूँ, आई मीन सांभर भी हिलाते जा रही हूँ। और किचन से ही मेरा जो परेड अभी चल रहा है ना हम लोग का, ये थैंक्स गिविंग का, सो वो भी मैं वॉच करती जा रही हूँ साइड में, तो वो भी होते जा रहा है क्योंकि साउंड तो आवाज़ आते ही रहता है। तो थोड़ी थोड़ी बैठ के तो नहीं देखा जाता क्योंकि ये मॉर्निंग में हो रहा है ना परेड शो, और मॉर्निंग में हम इंडियन किचन में तो होता ही है ना कि बहुत सारे काम होते हैं, तो शांति से हम नहीं बैठ सकते हो उस जगह पे। यहाँ पे धनिया जीरा पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है, सांभर मसाला तो इसमें डाला ही है मैंने, वो डाल के उसके बाद मैं यहाँ पे आलू डाल दूँगी इसके अंदर जो बॉईल करके रखा था पीस करके, और इसे मिक्स करके ढक करके थोड़ी देर और कुक होने देंगे। और बहुत ही अच्छा अनियन के जो डालते हैं ना प्याज, उसके हिसाब से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और नमक तो देख देख के ही डालना पड़ता है, थोड़े थोड़े से करके मैं डालती हूँ। अनियन में पहले डाल दिया था, फिर आलू में डाला, आलू आलू के हिसाब से। सो कहीं ज़्यादा ना हो जाए इस हिसाब से मैं हर एक चीज़ में ना सॉल्ट बहुत ही ध्यान से डालती हूँ। कम हो तो ऐड किया जा सकता है, ज़्यादा हो तो फिर फेंकना पड़ता है इस हिसाब से। सांभर भी यहाँ रेडी हो गया, उसमें मैंने सींग डाल दी है जो हमारी सरगवा सिंह बोलते हैं वो। और यहाँ पे आप देख सकते हो, मैं जैसे मैंने कहा परेड चल रहा है, सो ये लोग वॉच कर रहे हैं, मैं भी इस बस खाना बनाते बनाते देखे जा रही हूँ। यहाँ पे क्रिसमस ट्री आपको नज़र आ रही होगी, अभी इसका फुल्ली डेकोरेशन नहीं हुआ है, इसके ऑर्नामेंट्स अभी वैसे के वैसे कहाँ रखें ये अभी भी डिसाइड नहीं हुआ है। यहाँ पे देखिए भंगड़ा भी हो रहा है, सो बहुत अच्छा लग रहा है। मैं इसका साउंड यहाँ नहीं कर सकती क्योंकि यूट्यूब के गाइडलाइंस के अगेंस्ट हो जाएगा, फिर वो क्लेम आ जाता है ना, कॉपीराइट क्लेम, इस हिसाब से साउंड नहीं मैं कर रही हूँ, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा था। सो यहाँ पे बस वो वॉच कर रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे लहसुन की चटनी बना लूँगी। दस बारह जितना मैंने लिया है ड्राई रेड चिली एंड उससे डबल से भी थोड़ा सा ज़्यादा मैंने यहाँ पे गार्लिक लिया है। हस्बैंड को बहुत ज़्यादा पसंद है ये लहसुन की चटनी और उनको थोड़ा सा लहसुन स्ट्रॉन्ग फ्लेवर हो ना उस टाइप की पसंद है। हालांकि मैं और मौसमी तो बिल्कुल भी नहीं खा सकती इतना तीखा, वो ये इन्हों इन्हीं के लिए है। और उन्हों उनकी रेकमेंड थी कि थोड़ा सा ज़्यादा बना दे, तो वो ना रोटी सब्ज़ी के साथ भी ले लेते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा मैंने नमक डाल दिया इसके अंदर और ब्लेंड कर लूँगी। बस इसमें थोड़ा सा नमक डाला था, ज़्यादा नहीं, जैसे मैंने कहा थोड़ा थोड़ा करके ही डालती हूँ। साथ ही साथ मेरी सब्ज़ी यहाँ पे रेडी हो गई है डोसा के लिए। सो बस ये मैं बता रही हूँ आपको, ये भी डन हो गया। चटनी भी पीस गई है यहाँ पे। और उसके बाद मैंने पैन में थोड़ा सा तेल डाल लिया है, उसको गर्म करने रख दूँगी। इसको मैं थोड़ा सा कुक करूँगी तो इसका थोड़ा सा रॉ फ्लेवर कम हो जाए। हालांकि हस्बैंड को तो एज इट इज़ ही पसंद है, जैसे मैंने कहा उनको बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद है गार्लिक वगैरह का। सो थोड़ा सा तेल ले लिया है, वो गर्म हो रहा है तब तक यहाँ पे मैंने डोसा का बैटर मैंने फ्रीज़र में रखा था वो उतार दिया है। तो इसे बस अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी तब तक। ये काम भी होते रहते हैं साइड में। और जो डोसा वगैरह इडली वगैरह के जो बैटर होते हैं ना, इस तरह से बना करके अगर फ्रीज़र में यहाँ पे रख दूँ तो दो तीन महीने आराम से ये ऐसे ऐसे ही रहते हैं। बस इसे ट्वेंटी फोर आवर बिफोर मैं फ्रिज में निकाल के रख देती हूँ। सो ये डिफ्रॉस्ट अच्छे से हो जाता है, डिफ्रॉस्ट करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सो यहाँ पे मेरा तेल भी गर्म हो गया है चटनी के लिए। उसके बाद जो चटनी पिसी हुई थी वो मैं यहाँ पे डाल दूँगी और इसे थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी इसके अंदर। थोड़ा कम लग रहा था, हस्बैंड को मैंने टेस्ट कराया तो बोले थोड़ा सा कम है नमक, तो इसमें नमक डाल दूँगी और थोड़ी सी कश्मीरी रेड चिली पाउडर डालूँगी थोड़ा सा कलर देने के लिए। उसमें इतनी तीखास तो होती नहीं है। सो बस इसको मैं अच्छे से अब कुक होने दूँगी थोड़ी देर के लिए। और आज ये चटनी बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी थी। कई बार होता है ना कि रोज़ कुकिंग हम अकेले ही हाथ करते हैं, कई बार खाना आ, कुछ टेस्ट में आगे पीछे हो जाता है, कई बार कुछ अच्छा बन जाता है। सो ये आज की चटनी हस्बैंड के अकॉर्डिंग इतनी अच्छी बनी है, इन्होंने बस हर बार बस दिन में दो बार भी अगर खा रहे हैं तो दोनों बार ये चटनी ले लेके खा रहे हैं। और रात को तो ऐसा हुआ ना कि बोल रहे कि दो रोटी बना दे, मैं दो रोटी और चटनी भी खाऊंगा फिर से, इतनी ज़्यादा पसंद आई आज इनको। सो कई बार हमारे एक ही हाथ से हम खुद बनाते हैं लेकिन फिर भी टेस्ट में कई आगे पीछे हो ही जाते हैं, सेम मसाले हो फिर भी।
तो आज की चटनी उनको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। यहाँ पे साथ ही साथ मैं किचन काउंटर भी साफ़ कर रही हूँ और यहाँ बर्तन वगैरह भी जैसे ये कहा मैंने निकालते जाती हूँ और करती जाती हूँ। सो मुझे ही लोड, क्योंकि अकेले हाथ करना होता है ना तो फिर सिंगल हाथ में ये होता है ना कि फिर खाने के बाद बहुत आलस आती है, ये सारा जो एक्स्ट्रा काम होता है ना। तो जहाँ तक हो सके मैं एक्स्ट्रा काम ना खाने से पहले ही कर लेती हूँ। जैसे एक एक्स्ट्रा बर्तन निकल गए, किचन काउंटर साफ़ हो गया, फिर थोड़ा बहुत रहता है साफ़ करना, वो इजीली हो जाता है। सब कुछ टेबल पे मैंने सेट कर लिया है। कोकोनट चटनी भी बना दी है, उसकी रेसिपी शेयर नहीं करूँगी, बहुत ही सिंपल है वो तो। सो, यहाँ पे वैक्यूम, robot vacuum लेके आए हैं। सो, मौसमी ने मोस्ट ऑफ तो सब कुछ फ्लोर ऊपर से उसने ले लिया, एक दो चीज़ थी वो मैंने ले ली। और जैसे मैंने कहा ये फुल्ली चार्ज हो गया है, सो बस इसको अब रन करेंगे। सो इसका मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया, मैं आपको अभी दिखाती हूँ। कई प्लेसेस पे ना ये स्किप कर देता है, जैसे कि कुछ कचरा वगैरह ले भी नहीं रहा है। और अभी आप देखोगे कि ये जैसे घूमते जाता है ना तो उसके देखो ये एजिस स्किप हो गई। अब हमें लगा था कि वो वापस वहाँ पे जाएगा, लेकिन नहीं गया। तो I don't know ये हम लोग ने ये नोटिस किया है या किसी और ये यूज़ कर रहा है कोई भी, तो हमें बताना। देखिए यहाँ भी ये एजिस नहीं लिया इसने, तो मे बी हम लोग रॉन्ग हों। अगर आप में से कोई यूज़ कर रहा है ना तो हमें इसकी रिव्यू ज़रूर से कमेंट में शेयर करना कि ये इसी तरह से करता है या हमारा ये वैक्यूम <laughs> इस तरह शार्क का है ये, और टू इन वन नहीं है। मॉपिंग का हमने नहीं लिया है ऑप्शन, क्योंकि आ, सर्च किया ना तो उसमें मॉप जो क्लोथ होते हैं उसके अंदर वो एक ही अगर पूरे घर में घूमता रहेगा तो वो तो फिर गंदगी इधर से उधर चिपकती रहेगी ना। जो हम करते हैं तो वो तो चेंज कर लेती हूँ मैं, तो आधा आधे आधे फ्लोर पे करती हूँ और दो रखा है मैंने मॉपिंग, सो चेंज कर लेती हूँ और उसको फ्लिप भी करके किया करती हूँ ना, तो दो साइडेड है, तो फोर टाइम इतने फ्लोर में ना फोर टाइम यूज़ होता है। सो आप देखो यहाँ पे ये मुझे कुछ ऑकवर्ड लगा कि ये कई जगहों पे स्किप कर रहा है, कई जगह कचरा वैसे का वैसे ही है। तो आप ज़रूर से मुझे कमेंट करके बताना कि ये इसी तरह से वर्क करता है या हम लोग ने कुछ गलती की है, इसे कुछ समझ में नहीं आ रहा। एक बार और हम कल रन करके देखेंगे कि शायद इसे, और मैपिंग वाला हमने नहीं लिया है कि हम उसे मैप कर सकें और फिर उसके बाद इसे रन करें, वो हमने ऑप्शन पिक नहीं किया है, क्योंकि कई बार होता है कि कुछ नई चीज़ अगर फ्लोर पे आ जाए तो फिर वो उसे रिकग्नाइज़ करने में हार्ड हो। सो I don't know, कई जगह मेन एंट्रेंस के पूरा एक पोर्शन तो उसने स्किप ही कर दिया, उसके बाद वो टर्न होके यहाँ पे आ गया। वो अपना डॉग ढूंढ रहा है लेकिन नहीं मिल रहा था, फिर उसे मौसमी ने उठा करके उस पर रखा और फिर ये ऑटो सेल्फ cleaning है उस सो उसके डॉक में जाके ये क्लीन तो कर रहा है, कचरा सब कुछ उसमें से निकाल दिया इसने। और फिर उसके बाद हमने फिर से उसे निकाल करके रख किया। देखिए जैसे मैंने कहा मेन एंट्रेंस में इसने पूरा एक पोर्शन स्किप कर दिया। मौसमी ने उसे फिर से निकाला और फिर से रन कर करके देख रही है कि इस बार देखते हैं कि वो ठीक से कर रहा है कि नहीं। लेकिन अगेन सेम प्रॉब्लम है, किचन में तो उसने पूरा स्किप कर दिया था, मेन एंट्रेंस में भी स्किप कर दिया था, फिर से उसके निकाल करके किया तो कई जगहों पे ना वो स्किप कर ही रहा है। तो हम लोगों के हिसाब से तो थोड़ा सा मुझे ये डाउन साइड लगा। सो, जैसे मैंने कहा अगर आप में से कोई इसे यूज़ कर रहा है तो डेफिनेटली मुझे कमेंट में बताना। और एक और हम लोगों ने देखा है ऑनलाइन, देखते हैं ये रिटर्न करके वो वाला लेके आए, लेकिन अगर सेम ही वर्क करेगा तो फिर इसका कोई पॉइंट नहीं है रखने का। तो बस ये मेरी तरफ से ये रिव्यू था इसका। सो चलिए अब आते हैं डोसा के ऊपर। सो ये मैंने बस डोसा उखाड़ लिया और ये तो एक एक जैसे बैठते हैं ना वैसे ही गरम गरम अच्छा लगता है। मौसमी यहाँ पे चली गई थी अपने फ्रेंड के यहाँ, लेकिन उसने लंच नहीं किया, वो आने के बाद करने वाली थी। सो मैं और हस्बैंड अभी दोनों ही थे, हम दोनों बस बना करके खाएंगे अभी, और मौसमी का जब आएगी ना तब उसे बना करके दूँगी। तो ये अपने आप ही पैन छोड़ दे रहा था, इसका बैटर बहुत ही ज़्यादा अच्छा बना था। सो बस यहाँ मैं बेलन की मदद से ही इसे रोल करके करूँगी और हस्बैंड को यहाँ पे लहसुन की चटनी वाली दे रही हूँ। मैं और मेरी मौसमी तो हम लोग प्लेन वाला ही लेंगे, मीन्स मसाला तो इसके अंदर रखेंगे साइड में, लेकिन इस लहसुन की चटनी नहीं लेंगे, वो हमारे बस के बाहर की चीज़ है। <laughs> हम दोनों माँ बेटी ना थोड़ा सा फीका वाला खाते हैं, इतना तीखा नहीं लेते हैं। अब मैं ऐसा नहीं है, मेरा kidney ट्रांसप्लांट के पहले से ही मैं तीखा नहीं खा सकती थी और उसके बाद तो बिल्कुल भी बंद किया है मैंने, इतना तीखा नहीं, थोड़ा सा बहुत हो जाता है रूटीन का वो, लेकिन लहसुन वसुन की चटनी मेरे बस की नहीं है। सो यहाँ पे बस मैंने बेलन की मदद से भी इसे रोल किया है और वैसे भी इसे हाथ से भी बहुत इजी से हो जा रहा था। हस्बैंड को थोड़ा सा थिकर पसंद है, उनको इतनी ज़्यादा क्रिस्पी वाली पसंद नहीं है, और मुझे और मौसमी को थोड़ा सा थिन वाला पसंद है। सो जिसको जो पसंद है उस हिसाब से बस यहाँ पे बना रही हूँ। तो हम लोगों की थैंक्सगिविंग तो कुछ इस तरह की गई, आपकी कैसी गई मुझे ज़रूर से बताना, जो यहाँ से है, यहाँ पर सेलिब्रेट होता है ना, तो इंडिया वगैरह में तो ये ये हॉलीडेज़ नहीं है। तो बस इस वीडियो का मैं यहीं पे एंड करूँगी। आप लोगों को कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके ज़रूर से बताना, और जो यहाँ से हैं उन लोगों ने थैंक्सगिविंग में क्या किया ये भी बताना। हमारे यहाँ कोई पार्टी वार्टी नहीं होती है, हम घर पे ही बस इस तरह के कोई भी फेस्टिवल हो खा पी के हम अपने से मज़े करते हैं। <laughs> हम लोग ना फैमिली टाइप पर्सन है, इतना ज़्यादा पार्टी टाइप पर्सन नहीं है हम लोग। हालांकि यंग थे।
तब हुआ करता था, लेकिन इतना भी नहीं, जितना होता है उतना भी नहीं। मौसमी इतने तो अभी यंग ही है तो वो भी इतनी पार्टी टाइप पर्सन नहीं है। तो बस उसके बाद यहाँ मौसमी भी आ गई थी और उसको भी मैंने बना करके दे दिया। सो इस वीडियो का मैं इसी के साथ एंड करूँगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Until then take care and bye bye.